जब अर्थव्यवस्था के बारे में देखते हैं तो तीन बड़ी महत्वपूर्ण चीज है। पहला कि ग्रोथ मोमेंटम क्या है, दूसरा माइक्रो एंड मैक्रो स्टेबिलिटी क्या है, और तीसरा जो है इन्वेस्टमेंट इन्फ्लेशन के, के स्टेटस क्या है। तो मैं बहुत संक्षेप में आपको बताना चाहता हूं कि आज गर्व से कहता हूं कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था बहुत मजबूत है और उसको आंकड़े के हिसाब से भी देखा जाए या आपको जो डिटेल्स देंगे उसके हिसाब से भी देखा जाए कि कितना मजबूत जो अर्थव्यवस्था है। आप देखिए, जब ग्रोथ के बारे में बात करते कि आज जाहिर है हेडविंड्स है, ग्लोबल हेडविंड्स है, मतलब आपकी अर्थव्यवस्था लोग बा, बाकी देशों की डेवलप्ड इकोनॉमीज की, इमर्जिंग इकोनॉमीज की अर्थव्यवस्था नीचे जा रही है, इसलिए कि ग्लोबल जो है डिक्लाइनिंग है ग्रोथ, जो ग्लोबल जीडीपी डिक्लाइन कर रही है उसमें कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, लेकिन बहुत सारी इकोनॉमी उससे सफर कर रही है। लेकिन देश की अर्थव्यवस्था चूंकि ऐसे मोदीनॉमिक्स ऐसा ऐसा हमने फैसले लिए कि हम इसको विथस्टैंड करेंगे, हमारा ग्रोथ भी होगा। आज देखिए सब कहते हैं कि India is the brightest spot, जहां सबसे ज्यादा अपॉर्चुनिटीज है, ग्रोथ कैपिटल के लिए सबसे ज्यादा हिंदुस्तान में अपॉर्चुनिटीज और ग्रोथ मोमेंटम बहुत है। और आगे आप देखिए कि जब फोरकास्ट देखते हैं किसी भी, चाहे मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो या आईएमएफ हो या फिर वर्ल्ड बैंक हो या वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हो, सब देखते हैं कि जो ग्लोबल जीडीपी है वो 3.5 पिछले साल जो थी उससे घर के घट के 2.7 फोरकास्ट था। थोड़े से बेहतर हालात ग्लोबल इकोनॉमी में, जो इतना बिल्कुल ऐसा लगता था कि ग्लूमी पिक्चर है, उसको थोड़ा सा बेहतर हुआ तो लोग 2.7 से अब 2.93 तक भी फोरकास्ट अलग अलग इंस्टीट्यूशन दे रहे हैं। लेकिन भारत की अर्थव्यवस्था छह परसेंट से ऊपर शुरू से फोरकास्ट है कि छह सिक्स पॉइंट वन से सिक्स पॉइंट फाइव तक की अर्थव्यवस्था किसी तरह भी जो आज के फोरकास्ट से और बेहतर भी हो सकता है, लेकिन जो फोरकास्ट है, जो स्ट्रीट में फोरकास्ट है कि सिक्स पॉइंट वन से सिक्स पॉइंट फाइव तक होगा।